नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश वधवा, आप देख रहे हैं Khabarnama Haryana. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि बीती 19 जून को हरियाणा की 18 नगर परिषद और 28 नगर पालिकाओं के चुनाव हुए थे। बाकायदा 22 जून को सभी का रिजल्ट भी आ गया और इन सभी नगर पालिकाओं में और नगर परिषदों में चेयरमैन डायरेक्ट जनता द्वारा चुने गए और नए पार्षद भी निर्वाचित हो चुके हैं। ऐसे में अब हरियाणा की जनता को, खासकर उन नगर पालिकाओं की जनता को और नगर परिषद की जनता को अब चुनाव का इंतज़ार है जहां अभी तक चुनाव नहीं हुए। हरियाणा में ऐसी पांच जगहें हैं जिनमें तीन नगर परिषद, थानेसर नगर परिषद, सिरसा नगर परिषद और अंबाला सदर नगर परिषद, ये तीन नगर परिषद के चुनाव पेंडिंग हैं। उसके अलावा आदमपुर और कालांवाली, इन दो नगर पालिकाओं में चुनाव पेंडिंग है। ऐसे में इन पांचों जगहों पर रहने वाले मतदाताओं को, जनता को अब जल्द ही यहाँ पर चुनाव होने के इंतजार है। और अगर सूत्रों की माने तो सरकार भी अब इन जगहों पर जल्दी चुनाव कराने की इच्छुक है, क्योंकि जिस प्रकार से चुनाव परिणाम गठबंधन सरकार के पक्ष में अधिकांश आए हैं और अधिकांश मत जो नए चेयरमैन बने हैं चाहे पार्षद बने हैं वो सत्ता पक्ष से जुड़े हुए हैं या सत्ता पक्ष से बगावत कर कर चुनाव लड़े थे, अब कहीं ना कहीं फिर सत्ता पक्ष की ओर रुख करने की तैयारी में है। ऐसे में सरकार को इस समय पॉजिटिविटी नजर आ रही है कि अगर ये चुनाव जल्द कराए जाएं तो सर, परिणाम सरकार के हक में होंगे। यहाँ अगर हम बात करें थानेसर नगर परिषद की बात करें तो थानेसर नगर परिषद में सभी वार्डों में, यानी कि अगर थानेसर नगर परिषद के जो इकतीस वार्ड हैं, इन इकतीस वार्डों में जितने भी लोग चुनाव लड़ने के इच्छुक थे, चाहे वो पार्षद पद का चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं या नगर परिषद के चेयरमैन का चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं, उनके लिए एक ज़रूरी खबर है और निवेदन में कि इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि चुनाव जो है आगामी दो से तीन महीनों के अंदर कभी भी चुनाव हो सकते हैं। थानेसर नगर परिषद में जैसे कि चर्चा चल रही थी, सभी राजनीतिक गलियारे हों चाहे आम जनता हो, इनके बीच में चर्चा काफ़ी देर से यही चल रही थी कि थानेसर नगर परिषद के चुनाव लेट हो रहे हैं। लेट होने का जो कारण था वो पीपली थानेसर सड़क, जो मुख्य सड़क थी, जो तीन चार सालों से जो निर्माणाधीन थी, कोरोना के कारण लेट हुई, ठेकेदार बदलने के कारण लेट हुई, अन्य कई कारणों के चलते जो सड़क निर्माण कार्य देरी से चल रहा था वो अब सड़क निर्माण कार्य युद्ध स्तर पर तेज गति से चल रहा है और लगभग पूरा होने के वो आसार है, इसके जल्दी ही पूरी हो जाएगी सड़क। तो ऐसे में सड़क का काम भी पूरा हो चुका है लगभग लगभग। और जो दूसरा लेट होने का कारण माना जा रहा था, वो माना जा रहा था कि पीपली थानेसर नगर परिषद के अंदर आएगी और वार्ड बंदी में कुछ ना कुछ चेंज होगी। तो ये भी बता दें कि अब पीपली न जो है, जो कल तक पीपली पंचायत थी, अब वो पीपली जो है थानेसर नगर परिषद के अंतर्गत शामिल हो चुकी है, बाकायदा नोटिफिकेशन हो चुका है। ऐसे में अब थानेसर में जल्द ही चुनाव होने की संभावना जताई जा रही है कि थानेसर नगर परिषद में चुनाव जो है अगस्त या सितंबर माह में हो सकते हैं। बाकायदा आज स्थानीय जो निकाय विभाग है वहाँ पंचकुला में जो है वार्डबंदी को लेकर भी जो वोटर लिस्ट बन रही है, वार्डबंदी को लेकर जो है बाकायदा एक सर्वे जो किया गया था, वार्डबंदी की कच्ची लिस्ट तैयार की गई थी, उसकी भी आज जांच की जा रही है। और 30 जून को स्थानीय निकाय विभाग द्वारा एक बैठक आयोजित की गई है। इस बैठक में जो इन पांच जगहों पर चुनाव पेंडिंग है, चाहे अंबाला सदर हो, थानेसर नगर परिषद हो, सिरसा नगर परिषद हो या कालांवाली नगर पालिका हो या आदमपुर नगर पालिका, इन पांचों जगहों की वार्डबंदी लिस्ट को लेकर जो है 30 जून को स्थानीय निकाय विभाग पंचकुला ने एक बैठक बुलाई है। वार्डबंदी को लेकर चर्चा की जाएगी और शायद फाइनल रूप भी दिया जाएगा वार्डबंदी को लेकर, क्योंकि यहाँ इन पांचों जगह पर जो चुनाव लेट हुए थे वो लेट होने का मुख्य कारण वार्डबंदी माना जा रहा था, कुछ नया एरिया शामिल होने जा रहा था। और ऐसे में 30 जून को एक मीटिंग होने जा रही है, स्थानीय निकाय विभाग द्वारा होने जा रही है और संभावना जताई जा रही है कि उसके बाद जो है प्राइमरी नोटिफिकेशन जारी जारी किया जाएगा वार्डबंदी को लेकर और उसके बाद जो है क्लेम और ऑब्जेक्शन का भी टाइम निर्धारित किया जाएगा और उसके बाद फाइनल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। इस सारी प्रक्रिया जो ये सारी प्रक्रिया संभावना जताई जा रही है कि ये सारी प्रक्रिया जो है जुलाई माह में संपन्न हो सकती है। ऐसे में हम मान सकते हैं कि अगस्त और सितंबर में जो है थानेसर नगर परिषद के साथ साथ जहां चुनाव पेंडिंग है इन जगहों पर दो नगर पालिकाओं के और तीन नगर परिषद के चुनाव हो सकते हैं। ऐसे में उन तमाम लोगों के लिए ज़रूरी सूचना है जो अलग अलग वार्डों से पार्षद पद का चुनाव लड़ने की इच्छा वाले हुए हैं, लेकिन खुलकर सामने नहीं आ रहे हैं, खुलकर प्रचार मैदान में नहीं आ रहे हैं, ये सोचकर कि अभी चुनाव में वक्त पड़ा है, पता नहीं चुनाव कब होंगे, जब होंगे तब देखेंगे। कहीं ना कहीं उन्हें अपनी जेब ढीली होने का भी डर है, आर्थिक नुकसान होने का भी डर है कि कहीं हमने एक पोस्टर लगा दिया, कहीं हमने चर्चा कर दी कि मैं इस वार्ड से चुनाव लड़ना चाहता हूँ तो मेरा खर्चे का मीटर शुरू हो जाएगा। तो उनके लिए ज़रूरी सूचना है कि अगर आप चुनाव मैदान में कूदना चाहते हैं, चुनाव लड़ना चाहते हैं, भले ही आप थानेसर नगर परिषद के चेयरमैन का चुनाव लड़ना चाहते हैं या एमसी का चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो आपके लिए ज़रूरी सूचना है, तैयारी शुरू कर दीजिए, खुलकर मैदान में आना शुरू कर दीजिए, क्योंकि चुनाव की घोषणा जुलाई में कभी भी हो सकती है। यहाँ बता दें कि थानेसर नगर परिषद में कुल इकतीस वार्ड हैं, लगभग एक लाख बीस हजार मतदाता इस बार मतदान करेंगे। पीपली नगर परिषद जो है नगर परिषद के अंतर्गत आ चुकी है, कल तक पीपली पंचायत थी, पहली बार जो है पीपली के मतदाता भी लगभग चार हजार मतदाता जो पीपली में है वो थानेसर नगर परिषद के मतदाता के रूप में पहली बार अपना डायरेक्ट चेयरमैन चुनेंगे और अपने पार्षद का, अपने वार्ड का पार्षद भी चुनेंगे। ऐसे में बता दें, पीपली के अलावा हरमन सिटी वार्ड उन, सेक्टर उनतीस और सेक्टर तीस, ये पांच पांच नए एरिया पीपली को मिलाकर जो है थानेसर नगर परिषद के अंतर्गत शामिल हुए हैं, जिनमें सेक्टर दो, सेक्टर उनतीस, सेक्टर तीस और पीपली हरमन सिटी, ये पांच एरिया जो है थानेसर नगर परिषद के अंतर्गत शामिल हो चुके हैं। पिछली बार संभावना जो एक आंकड़े सामने आए थे उसमें लगभग जताया जा रहा था कि लगभग एक लाख दस हज़ार मतदाता है और अब पीपली जुड़ जाएगा, पांच पांच एरिया जो नए जुड़ रहे हैं लगभग एक पंद्रह और एक बीस के बीच में है जो मतदाता है। इस बार अपने नए चेयरमैन का डायरेक्ट चुनाव करेंगे और अपने अपने वार्ड के पार्षद का चुनाव करेंगे। कुछ वार्ड वार्ड इकतीस ही रहेंगे। एक जरूरी सूचना ये भी है कि थानेसर नगर परिषद के अंदर इकतीस वार्ड आते हैं। इन पांच नए क्षेत्रों के थानेसर नगर परिषद के शामिल होने से वार्डों की संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वार्ड इकतीस थे थानेसर नगर परिषद के अंतर्गत और वार्ड इकतीस ही रहेंगे। इकतीस के बत्तीस नहीं होंगे, इकतीस के तीस नहीं होंगे, तो वार्ड तो इकतीस रहेंगे। जो नया एरिया शामिल हुआ है उस नए एरिया के शामिल होने के बाद कुछ वार्डों की वोटों वोटों की संख्या में इजाफा हो सकता है, लेकिन और कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और उसके अलावा जो वार्ड जो अब तक हमारे पास ताज़ा जानकारी है उसके अनुसार जो वार्ड पहले की तरह थे, मतलब अगर कोई वार्ड महिला वार्ड था तो वो महिला वार्ड ही रहेगा, अगर कोई वार्ड रिजर्व था वो रिजर्व वार्ड ही रहेगा। अब तक की ताज़ा जानकारी यही है, क्योंकि केवल जो नया एरिया शामिल हुआ है वो शामिल हुआ है, उसके अलावा जो वोटों की संख्या बढ़ेगी कुछ वार्डों में वो रहेगी। वार्डबंदी जो है, जो एरिया था, एरिया के हिसाब से पहले जारी हो चुका है। कुल मिलाकर यह कि लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार से एक लाख बीस हज़ार मतदाता वोटिंग करेंगे और सम चुनाव जो है अगस्त और सितंबर माह में संभावित है। उसके अलावा थानेसर में इकतीस वार्ड थे और इकतीस वार्ड ही रहेंगे। कुछ वार्डों में जो नज़दीकी वार्ड है जिनमें हरमन सिटी सेक्टर दो, सेक्टर उनतीस, सेक्टर तीस, पीपली को शामिल किया गया है, वहाँ वोटों की संख्या कुछ बढ़ाई जा सकती है। उसके अलावा हर वार्ड में चाहे जो भी पार्षद का चुनाव लड़ना चाहते हैं वो खुलकर सामने आने की तैयारी कर चुके हैं, कुछ सामने आ चुके हैं और कुछ आने की तैयारी में है। तो ऐसे में उन सब के लिए ये ज़रूरी सूचना है। अगर बात करें थानेसर नगर परिषद के डायरेक्ट होने वाले चुनाव में, इसमें अगर हम सत्ता पक्ष की ओर से बात करें तो सत्ता पक्ष की ओर से निवर्तमान जो अध्यक्षा रह चुकी हैं नगर परिषद की, तीन बार अध्यक्षा रह चुकी हैं, उमा सुधा का नाम सबसे पहला पहली श्रेणी में माना जाता है कि वो भाजपा की ओर से, सत्ता पक्ष की ओर से चेयरमैन पद की चुनाव उम्मीदवार हो सकती हैं। उसके अलावा जय भगवान शर्मा डीडी की पुत्र वधु नेहा शर्मा, जो कि विंकल शर्मा की धर्मपत्नी है, भाजपा के युवा जिलाध्यक्ष, युवा मोर्चा के जो जिलाध्यक्ष हैं भाजपा युवा के, रूबल शर्मा, उनकी भाभी जो है नेहा शर्मा, वो भी दावेदारी, उनकी भी पुख्ता दावेदारी है, भाजपा की जिला सचिव हैं।
रेणु खुग्गर, उनकी भी पुख्ता दावेदारी है। ये तीनों जो उम्मीदवार हैं पुख्ता भाजपा के पुख्ता दावेदार माने जा रहे हैं। कहीं ना कहीं भाजपा के जिला महामंत्री सुशील राणा है, उनकी धर्मपत्नी भी चेयरमैन की दावेदारी के रूप में कहीं ना कहीं वो भी दावेदारी पेश कर रही हैं। कई नाम और भी हैं जो अंदर खाते अपनी तैयारी कर रहे हैं, आला कमांड तक अपनी टिकट की दावेदारी, मजबूत दावेदारी पेश कर रहे हैं। कई नाम अभी पर्दे में हैं। तो ऐसे में भाजपा की ओर से भी चार पांच नाम जो है सामने आए हैं। अगर हम बात करें congress की ओर से, तो congress की ओर से जलेश शर्मा की धर्मपत्नी का नाम सबसे पहला नाम माना जा रहा है कि वो नगर परिषद की चेयरमैन की उम्मीदवार हो सकती है। congress की ओर से नरेंद्र शर्मा निंदी का नाम भी माना जा रहा है कि वो भी, उनकी धर्मपत्नी परवीन शर्मा भी जो है निवर्तमान पार्षद है, वो भी चेयरमैन पद की उम्मीदवार हो सकती हैं। अमित गर्ग शैंकी धर्मपत्नी, अमित गर्ग शैंकी जो युवा congress नेता है, कई पदों पर भी रहे हैं, निवर्तमान पार्षद भी हैं, उनकी धर्मपत्नी भी चेयरमैन पद की उम्मीदवार हो सकती है। अशोक शर्मा है, अशोक शर्मा उनकी धर्मपत्नी भी नगर परिषद चेयरमैन की उम्मीदवार हो सकती है congress की ओर से। congress की ओर से और भी कई दावेदार हैं जो अंदर खाते अपनी तैयारी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं कोशिश में है कि उनकी धर्मपत्नी, उनके परिवार के सदस्य को चेयरमैन पद की दावेदारी मिल जाए। इनेलो की ओर से तनुजा है, तनुजा जो लगातार पिछले कई महीनों से सक्रिय है, शहर की समस्याओं को उठा रही हैं, अलग अलग वार्डों में जाकर जनता से रूबरू भी हो रही हैं, उनकी समस्याओं को सुन रही हैं, अपने स्तर पर उन समस्याओं का समाधान भी कर रही हैं और जनता से अपील भी कर रहे हैं कि उन्हें वोट देकर, अपना आशीर्वाद देकर, अपना समर्थन देकर उन्हें चेयरमैन बनाए, ताकि हाथ में सत्ता आने के बाद, पावर आने के बाद वो शहर की समस्याओं को प्राथमिकता के आधार पर सुलझा सकती हैं। आम आदमी पार्टी के और बात करें तो आम आदमी पार्टी की ओर में डॉक्टर मोनिका दीक्षित गोयल का नाम सबसे पहला नाम है। उनकी वर्किंग जो है बड़ी एक्टिव वर्क एक्टिव मोड पर बड़ी वर्किंग कर रही है, लोगों से रूबरू हो रही हैं, अलग अलग वार्डों में जाकर लोगों से मिल रही हैं, समस्याओं को जान रही हैं, आम आदमी पार्टी की नीतियों का प्रचार प्रसार कर रही हैं, अरविंद केजरीवाल की दूरदर्शी सोच का प्रचार प्रसार कर रही हैं, उनका नाम भी अग्रिम श्रेणी में है। उसके अलावा निवर्तमान पार्षद सतीश गर्ग, सतीश गर्ग की धर्मपत्नी जो पूर्व पार्षद सतीश गर्ग सेक्टर तेरह में रहते हैं, वार्ड सोलह के पार्षद रह चुके हैं, उनकी धर्मपत्नी सविता गर्ग जो निवर्तमान पार्षद है वहाँ से, उनका नाम भी आम आदमी पार्टी की ओर से चेयरमैन की दावेदारी में है। ऐसे कई नाम हैं जो खुलकर अब तक सामने आ चुके हैं। इनमें से कुछ नाम ऐसे भी हैं जो सत्ता पक्ष की ओर से चुनाव लड़ेंगे, विपक्ष की ओर से चुनाव लड़ेंगे। विपक्षी दल चाहे congress है, चाहे आम आदमी पार्टी है, चाहे इनेलो है, इनकी ओर से चेयरमैन का एक एक दावेदार होगा जो इनकी टिकट पर चुनाव लड़ेगा, समर्थन से चुनाव लड़ेगा। कई ऐसे भी होंगे जो बगावत करके भी चुनाव लड़ेंगे, चुनाव की इच्छा वाले हुए हैं जो खुलकर कह चुके हैं। अभी तक अभी तो कुछ लोग खुलकर कह रहे हैं कि अगर हमें टिकट मिलेगी तो हम चुनाव लड़ेंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो दिल में इस बात को रखे हुए हैं कि चुनाव तो ज़रूर लड़ना लड़ना है। फिलहाल मैं ये बात नहीं कह सकता कि मुझे हर हाल में चुनाव लड़ना है, बागी होकर चुनाव लड़ना है, आज़ाद उम्मीदवार के चुनाव आज़ाद उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ना है, लेकिन पहली कोशिश यही है कि अगर पार्टी की टिकट मिल जाए तो पार्टी का वोट बैंक, पार्टी की तरफ से पूरी सपोर्ट उनकी जीत का आधार बनेगी। लेकिन कहीं ना कहीं वो मन में इन जो नाम हमने लिए इनमें से कई नाम ऐसे भी हैं जो पार्टी का टिकट ना मिलने के बावजूद भी चुनाव मैदान में दिखाई देंगे। तो ऐसे में ज़रूरी खबर है कि अगस्त या सितंबर माह में थानेसर नगर परिषद, सिरसा नगर परिषद, अम्बाला सदर, आदमपुर और कालांवाली नगर पालिका के चुनाव जो है सितंबर या अगस्त माह में भी हो सकते हैं। ऐसे में जो लोग पार्षद पद का चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं, चेयरमैन पद का चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं, उनके लिए ज़रूरी सूचना है। अगर आप सचमुच चुनाव लड़ना चाहते हैं, जीत के लिए चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो आपके लिए उचित मौका है। चुनाव मैदान में अपने प्रचार प्रसार में, जनता से जनसंपर्क अभियान में जुट जाइए। कहीं ऐसा ना हो आप चुनाव की घोषणा होने की इंतजार करते रहें और चुनाव की घोषणा हो जाए, समय मिले 10 दिन 15 दिन, और इन 15 दिन में आप अपने बोर्ड तो लगा देंगे, चुनाव मैदान में कूद तो जाएंगे, लेकिन वोट आपको नोटा से भी कम मिले, जैसा कि पिहोवा में और अन्य कई हम नगर पालिकाओं के चुनाव परिणाम में हमने देखा है। धन्यवाद।